गाइस, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने ही चैनल Fantasy Buzz पे। हम यहाँ पे बात करेंगे बांग्लादेश और श्रीलंका के बीच में जो ये ओडीआई सीरीज़ खेला जाने वाला है उसका फर्स्ट मैच यानी फर्स्ट ओडीआई जो कि खेला जाएगा चट्टोग्राम के स्टेडियम पे। कैसा रहता है ये पिच और किस तरीके से आज आपको प्लेयर्स का सिलेक्शन करना है, सारी चीज़ें डिटेल में डिस्कस करेंगे जो आपको काफ़ी मदद देगा आपकी स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की टीम बनाने में। तो बस आपको ये पूरा वीडियो देखना है विदाउट स्किप किए, ठीक है। अगर आप खुद से अपनी टीम बनाना सीखना चाहते हो तो बहुत सही जगह पे आओ, बस आपको ये पूरा वीडियो देख लेना है। तो यहाँ पर अगर हम पिच रिपोर्ट की बात करें तो देखो ये जो चट्टोग्राम का स्टेडियम है ओवरऑल एक न्यूट्रल बैलेंस ट्रैक रहता है जो तीनों डिपार्टमेंट से इक्वल सपोर्ट देता है। यहाँ पे स्पिनर्स को टर्न भी मिलता है, यहाँ पर बल्लेबाज अगर जो स्पिन को अच्छा खेलते हैं, जो स्लो विकेट पे अच्छा खेलते हैं, वो थोड़ा समय दे तो बाद में वो अच्छे रन बना सकते हैं। इवन यहाँ पे पेसर्स को भी थोड़ा जो स्लोअर वंस का और वेरिएशंस का प्रयोग करते हैं उनको भी मदद मिलता है। तो ओवरऑल हर एक डिपार्टमेंट से आपको यहाँ पे मदद देखने मिलेगा। तो आप एक न्यूट्रल विकेट मान के चलो, 223 का फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर आपको दिख रहा होगा। ओवरऑल जो दो अट्ठाईस ओडीआई मैचेज यहाँ खेले गए। हम रिसेंट फाइव मैचेज अगर देखें तो यहाँ पर देखो बांग्लादेश और अफगानिस्तान, अफगानिस्तान की टीम ढेर हो गई, बांग्लादेश की टीम ने चेज कर लिया। यहाँ 331 बन गया, यहाँ बांग्लादेश की टीम ढेर हो गई। यहाँ पर 43 ओवर का मैच हुआ था, डीएलएस मेथड से अफगानिस्तान की टीम जो है यहाँ पे 83 पे दो विकेट खो गई थी। यहाँ पर बांग्लादेश वर्सेस इंग्लैंड, बांग्लादेश ने दो सौ छियासी बनाया और 246 बनाया और इंग्लैंड की टीम एक सौ छियानवे पे ऑल आउट। ये एक बैलेंस्ड ट्रैक का विकेट है जैसे मैंने आपको बताया। तो ओवरऑल आपको यहाँ पे 400 भी बनते हुए दिखे हैं, प्लस आपको यहाँ पे 180, 1 240 ऐसे भी बनते हुए दिखे हैं। तो वही चीज़ जो मैंने आपको बताया। और ये पांच मैचेस में अगर आप देखोगे तो 38 विकेट स्पिनर और 41 विकेट पेसर, यहाँ पे स्पिनर्स को भी असिस्ट मिलता है। तो तीनों डिपार्टमेंट से ओवरऑल एक न्यूट्रल सपोर्ट आप कह सकते हो। मैं आपको ओवरऑल आफ्टर टॉस अगर कोई पिच रिपोर्ट आती है तो वो भी मैं आपको बता दूंगा। हम एनालिसिस पे फोकस करेंगे तो पिच चाहे कैसी भी हो आप अकॉर्डिंगली अपनी टीम बना सकते हो। देखो ये दोनों टीम का बैटिंग बॉलिंग स्टाइल है। बांग्लादेश की टीम में टॉप ऑर्डर में दो लेफ्ट हैंडर आपको दिख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर आपको मैक्सिमम राइट हैंडर ही दिखेंगे। कौन ऑफ ब्रेक स्पिनर है, कौन लेग ब्रेक स्पिनर है, कौन लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, कौन राइट आर्म फास्ट मीडियम है, कौन लेफ्ट आर्म फास्ट मीडियम है। इस तरीके से आप हर एक प्लेयर का बैटिंग बॉलिंग स्टाइल देख सकते हो। यहाँ पर आओ बांग्लादेश की टीम है तो देखो इनके जो रिसेंट फॉर्म है ये मैंने टी ट्वेंटीज़ के लिखे क्योंकि इन्होंने रिसेंटली बी पी एल खेला है जो टी ट्वेंटी फॉर्मेट है। उससे पहले इन्होंने कुछ एक प्लेयर्स ने ओडीआई खेला है एक साल पहले, किसी ने छः सात महीने पहले, तो वो रिसेंट फॉर्म लिख के कोई फ़ायदा है नहीं। इसलिए अगर आप सौम्य सरकार का फॉर्म देखोगे तो डिसेंट फॉर्म है। एनामुल हक का फॉर्म उतना अच्छा नहीं है टी ट्वेंटीज़ में। नजमुल हुसैन सेंटो का एक बड़ी पारी आई थी बस 53 की। लिटन दास का फॉर्म ठीक ठाक है, काफ़ी अच्छा है। अ, उसके बाद अगर आप यहाँ पे मुशफिकुर रहीम का फॉर्म देखोगे टी ट्वेंटीज़ में तो उतना अच्छा नहीं है। मोहम्मदुल्लाह का फॉर्म ठीक ठाक है कह सकते हो। मेहदी हसन ने ठीक ठाक किया हुआ है। अ, उसके बाद तास्किन अहमद का डिसेंट फॉर्म है। रहमान का फॉर्म उतना अच्छा नहीं, शरीफुल इस्लाम का फॉर्म उतना अच्छा नहीं।
ताजुल इस्लाम का फॉर्म भी डिसेंट है, उतना अच्छा नहीं कह सकते। इनकी टीम से अगर आप देखोगे ना तो इनके पास ये पांच गेंदबाज हैं, जिसमें से आप ये पांचों से उम्मीद करो ठीक ठाक ओवर डाल सकते हैं। कुछ एक ओवर ज़रूरत पड़ती है तो इनके पास है सौम्य सरकार। इस देखो इनके पास मुश्फिका मुस्तफ़िजुर रहमान, शरीफुल इस्लाम और तास्किन अहमद तीन तेज गेंदबाज, Taijul Islam left arm orthodox off break spinner है इनके पास मेहदी हसन मिराज। सौम्य सरकार असिस्ट कर सकते हैं अगर कोई महंगा साबित होता है तो। पावर प्ले के जो इनके गेंदबाज है वो है मुस्ताफिजुर रहमान, तास्किन अहमद। डेथ में मुस्ताफिजुर रहमान, शरीफुल इस्लाम, कभी कभी तास्किन अहमद आ जाते हैं, बट इन दोनों के ज़्यादा चांसेस हैं। प्लेयर वाइज स्टैट्स देखो तो मुशफिकर रहीम के आ, देखो अड़तालीस पचास है और नौ बार सौ है, दो सौ अड़सठ मैच का एक्सपीरियंस है। ऐसे ही लिटन दास का बत्तीस का एवरेज है, इनका छत्तीस का एवरेज है, ठीक है। यहाँ पे मोहम्मदुल्लाह, नजमल हुसैन सेंटो, एनामुल हक का देखो स्टैट्स तीस का एवरेज है और अड़तालीस मैच में ना पाँच पचास है और तीन बार सौ है, तो इनको हल्के में मत लेना। तो अभी इधर तो शायद ना खेले खेलेंगे। हाँ एक चीज़ मैं आपको बता दूँ, लिटन दास ना यहाँ पे मिडल ऑर्डर में खेल रहे थे, ठीक है, रिसेंट रिसेंट ओडीआई सीरीज़ में ये ओपन भी कर सकते हैं, लेकिन रिसेंट ओडीआई में ये जो है चार नंबर पे खेल रहे थे, इसलिए मैंने यहाँ पे मेंशन किया। तब इनका फॉर्म उतना अच्छा नहीं था, इसलिए शायद इनको चार नंबर पे भेजा गया था और left hand right hand combination बनाने के लिए भी। तो देखो अभी क्या होता है, आ, मैंने उसी के अकॉर्डिंग दिखाया, लेकिन लिटन दास हो सकता है ओपन भी कर जाए, तो ये थोड़ा सा ध्यान रखना, ठीक है। अब मैं एनामुल हक का स्टैट्स दिखा रहा था तो देख लीजिएगा। बाकी तो इधर से शायद ना खेले। यहाँ पे मेहदी हसन मिराज और सौम्य सरकार इंपॉर्टेंट है। देखो मेहदी हसन मिराज ना इक्यानवे मैचेस में एक सौ दो विकेट है, उसके बाद चौबीस की एवरेज से रन भी बनाए, दो बार हंड्रेड है और इंडिया जैसी टीम के अगेंस्ट है, तो इनको भी हल्के में मत लेना, ठीक है। उसके बाद बॉलिंग से शरीफुल इस्लाम, तास्किन अहमद, मुस्ताफिजुर रहमान, तंजीम हस, हसन शकीब, इनका भी अच्छा स्टैट्स है, पाँच मैच में आठ विकेट है। तैजुल इस्लाम अठारह इनिंग में तीस विकेट है, ठीक है। तो इन प्लेयर्स पे थोड़ा सा ध्यान रखना, फोकस करना, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं। जो अभी अफगानिस्तान श्रीलंका के अगेंस्ट इनका टी ट्वेंटी सीरीज हुआ था, उसमें लिटन दास का ये फॉर्म था, एक छत्तीस की पारी आई थी, ठीक है। आ, बाकी अगर अभी तक आप हमारे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हो तो जुड़ जाओ। वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा, फटाफट जाओ जुड़ जाओ। देखो इंपॉर्टेंट इसलिए बोला जाता है। इसके अलावा आप श्रीलंका की टीम की बात करें तो जो इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं, देखो वैसे तो मोस्टली इंपॉर्टेंट प्लेयर्स ही हैं। फॉर्म देखोगे तो पी निशांका एक दोहरा शतक एक शतक इंपॉर्टेंट है। अब इसका फर्नांडो ये डोमेस्टिक की बात है इनकी, ठीक है, एक अट्ठासी और एक इक्यानवे। उसके बाद कुशाल मेंडिस का फॉर्म अच्छा है, एक इकसठ और एक चालीस। उसके बाद समरा विक्रमा पैंतालीस बावन, इनका भी अच्छा फॉर्म है। असलंका का भी अच्छा फॉर्म है, एक नाइन्टी सेवन का स्कोर है। असलंका ने तो अच्छा किया ही है। वेलालगे का डोमेस्टिकली लिस्ट में काफ़ी अच्छा फॉर्म है, यहाँ पे मौके मिलते हैं कि नहीं वो एक देखने वाली बात है। करुणा रत्ना ने भी अच्छा ही किया है। तीक्षणा का फॉर्म थोड़ा सा एवरेज है। डी मधुशंका का फॉर्म ठीक ठाक है। मधुशन का फॉर्म काफ़ी अच्छा है। इनकी टीम से अगर आप देखोगे ना तो यहाँ पे मधुशंका, पी मधुशन, ये इनके दो तेज गेंदबाज, स्पिनर इनके हो जाएंगे तीक्षणा और हसरंगा, ठीक है। ये चार चार ओवर, सॉरी पूरे दस दस ओवर करते हुए दिखेंगे। वेलालगे और करुणा रत्न ये आपको मिलके जो बचे हुए दस ओवर है वो करते हुए दिखेंगे, ठीक है। इनके लिए जो पावर प्ले के गेंदबाज है मधुसन, मधुशंका, डेथ में पी मधुसन, और जरूरत पड़ती है तो मधुशंका और हसरंगा यहाँ पे आपको दिखेंगे, ठीक है। वो तो है मैं लिखना भूल गया। बाकी इनके प्लेयर वाइज स्टैट्स देखो, समरा विक्रमा के स्टैट्स अच्छे हैं, एक हंड्रेड है, आठ बार पचास है अड़तीस मैच में। उसके बाद कुशाल मेंडिस का तैंतीस का एवरेज है, इनका अड़तीस का एवरेज है।
यहाँ पे निशांका और असलंका का काफ़ी बेहतर स्टैट्स है। अब इसका फर्नांडो का देखो रिसेंटली टी ट्वेंटी अभी जो सीरीज चल रहा था उसमें कुछ खास फॉर्म नहीं था, लेकिन डोमेस्टिक ओडीआईज में इन्होंने अच्छा किया हुआ है, डोमेस्टिक में भी इनका ठीक था। इसके अलावा ये मैंने शायद डोमेस्टिक का बोल दिया क्या ये डोमेस्टिक फॉर्म है, ये ओडीआईज का इनका फॉर्म था, ठीक है, एटी एट और नाइन्टी वन ओडीआईज का इनका फॉर्म था, तो मैंने मिस्टेकनली डोमेस्टिकली बोल दिया था। तो ये ध्यान रखना है कि इनका ओडीआईज का फॉर्म है। रिसेंटली इन्होंने टी ट्वेंटीज़ खेला था ये वाला सीरीज़, उसमें इनका फॉर्म अच्छा नहीं था। इसके बाद वानिंदु हसंगा वेलालगे, देखो वेलालगे का फॉर्म काफ़ी अच्छा है इनका रिसेंटली लिस्ट टीम है, ठीक है। और ओवरऑल अगर आप देखोगे वर्ल्ड कप जैसे लेवल पे इन्होंने अच्छा किया है, अट्ठारह मैच में तेईस विकेट है। करुणा रत्ने का भी ठीक ठाक स्टैट्स है, पच्चीस का एवरेज है, छब्बीस मैच की तेईस इनिंग में चौबीस विकेट है। कामिंदु मेंडिस शायद ना खेले, लियानगे अगर खेलते भी हैं तो देखो उतना अच्छा स्टैट्स नहीं है बॉलिंग से, लेकिन बैटिंग से ठीक है। छः मैच की छः छः मैच की तीन इनिंग में वन सिक्सटी नाइन रन, छप्पन का एवरेज है, दो बार पचास है, तीन इनिंग में दो बार पचास कर दिया, तो ये इंपॉर्टेंट रहेंगे। डोमेस्टिकली भी अगर आप देखोगे तो फोर्टी थ्री का एवरेज है। बॉलिंग से अगर हम बात करें तो मैक्सिमम इनके जो सारे बॉलर्स हैं वो इंपॉर्टेंट ही हैं, ठीक है, सबका रिकॉर्ड अच्छा है। उसके बाद आप ओवरऑल दोनों टीमों के बीच में हेड टू हेड देखो तो चौवन मैचेस खेले गए, जिसमें से बांग्लादेश ने दस बार और बयालीस बार श्रीलंका ने जीता है। अगर हम लास्ट चार हेड टू हेड मैचेस के रिकॉर्ड देखें तो यहाँ पे देखो असलंका के एक सौ आठ, समरा विक्रमा के इकतालीस, निशांका के इकतालीस, कुशाल मेंडिस फ्लॉप रहे थे, मधुन शंका के तीन विकेट, तीक्षणा के दो। यहाँ पे सेंटो के नब्बे रन, लिटन दास के तेईस, मोहम्मदुल्ला फ्लॉप, दो इधर दो फ्लॉप, टी सकीब इनका तीन विकेट, दो विकेट शरीफुल इस्लाम। यहाँ पे श्रीलंका की तरफ से फिर से समरा विक्रमा, कुशाल मेंडिस, फिर से पी निशांका, तीक्षणा फिर से नाम आया, यहाँ दो यहाँ तीन। यहाँ पे तो इधर दो बयासी रन, रहीम के यहाँ पे ट्वेंटी नाइन प्लस लिटन दास फिर से फ्लॉप, तास्किन अहमद तीन विकेट और शरीफुल इस्लाम दो विकेट। यहाँ पर आओ, ये जो लास्ट चार मैच हम देख रहे हैं उसमें से लास्ट के दो मैच ये, जिसमें से अगर आप देखोगे फिर से सेंटो का नाम आया, यहाँ पर असलंका का नाम, समरा विकर का नाम फिर से आया, तीक्षणा का नाम फिर से आया। श्रीलंका की तरफ से यहाँ पे देखो हसरंगा का नाम है, यहाँ पे मोहम्मदुल्ला रहीम है, तास्किन अहमद है और शरीफुल इस्लाम है। तो यहाँ पे जैसे कि आपने श्रीलंका की तरफ से समरा विक्रमा, तीक्षणा का नाम और बांग्लादेश से सेंटो का नाम कॉमन देखा, तो इन प्लेयर्स को जरूर लेके जाना। अब हम ओवरऑल अगर रिकॉर्ड देखें हेड टू हेड और वेन्यू, मतलब हिस्ट्री में जितने भी मैचेस खेले गए, तो पहले हम बांग्लादेश की टीम का देखेंगे अगेंस्ट श्रीलंका। तो ये हेड टू हेड में देखो मैक्सिमम प्लेयर का अच्छा है, सौम्य सरकार अट्ठाईस का एवरेज है, सात मैच की छः इनिंग में एक सौ अड़सठ रन, अट्ठाईस का एवरेज है और तीन मैच में चार विकेट हुए, ठीक है। सेंटो का दो मैच की दो मैच में one seventy nine run, ninety का एवरेज है। वहीं तो इधर तो फिफ्टी नाइन का एवरेज है। मुशफिकर रहीम बत्तीस का एवरेज है। उसके बाद मेहदी हसन मिराज पंद्रह का एवरेज है, लेकिन चौदह इनिंग में सत्रह विकेट है, दस इनिंग में चौदह विकेट तास्किन, मुशफिकर सॉरी मुस्ताफिजुर रहमान, ठीक है, इनका तेरह इनिंग में इक्कीस विकेट है, पाँच मैच में सात विकेट है शरीफुल इस्लाम के। इसके बाद वेन्यू पे देखो इनका सबका ही अच्छा रिकॉर्ड है, अगर आप सौम्य सरकार और सेंटो को छोड़ दो तो सबका अच्छा रिकॉर्ड है, यहाँ पे आप पढ़ सकते हो। ऐसे अगर हम बात करें श्रीलंकन टीम से तो यहाँ पर ना ये लोग वेन्यू पे तो खेले नहीं है।
हेड टू हेड खेले हैं तो इसमें से अविष्का फर्नांडो बत्तीस का एवरेज है, कुशल मेंडिस चौंतीस का एवरेज है, समरा विक्रमा तिरसठ का एवरेज है। क्यों, इसका रीज़न आपको बताया, तीनों मैच में इन्होंने अच्छा स्कोर किया। असलंका साठ का एवरेज है, हसरंगा पाँच मैच में चार विकेट अट्ठाईस का एवरेज है, तीन मैच में सात विकेट तीक्ष्णा, इनका भी रिकॉर्ड क्यों अच्छा है आपको आगे दिख गया होगा। और धनंजय चार इनिंग में छः विकेट है। तो कुछ एक प्लेयर्स का हेड टू हेड वेन्यू काफ़ी बेटर है। अब यहाँ पर देखो थोड़ा सा प्लेयर बेटर है, वैसे यहाँ पर सब एक एक बार आउट हुए तो उतना कुछ खास नहीं है, ठीक है। यहाँ पर आओ, हाँ एक चीज़ जो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, लिटन दास का हेड टू हेड रिकॉर्ड अच्छा नहीं है और रीज़न आपको पिछले कुछ मैंने जो लास्ट चार हेड टू हेड दिखाया उसमें आपको दिख गया होगा, ठीक है। और यहाँ पर मधुन शंका इनको वेलाल के परेशान करते हैं। यहाँ पर आओ तो पी निशांका को ना शरीफुल इस्लाम थोड़ा परेशान करते हैं, तैंतीस गेंदों में दो बार आउट किया। अब इसका फर्नांडो को शरीफुल इस्लाम पंद्रह गेंदों में दो बार, मैं सॉरी मेंडिस को मुस्ताफिजुर ने छिहत्तर गेंदों में दो बार, तास्किन ने इक्यावन गेंदों में दो बार और मेहदी हसन मिराज ने अड़सठ गेंदों में दो बार आउट किया। बाकी सब एक एक बार आउट है, उतना कुछ खास है नहीं, आप देखना चाहो तो देख सकते हो। कीपिंग सेक्शन से देखो कुशल मेंडिस और समरा विक्रमा तो मस्ट पिक है, भले समरा विक्रमा का नंबर्स मतलब सिलेक्शन बहुत कम दिख रहा हो बट नंबर्स बहुत बेहतरीन है, मैंने आपको इनका दिखाया हेड टू हेड रिकॉर्ड और लॉन्गर फॉर्मेट के ये अच्छे खिलाड़ी है, अच्छा स्कोर कर सकते हैं और वैसे भी ऐसी टीम के अगेंस्ट और ऐसी पिच पे तो आप मेरे according must pick two down तक बैटिंग करते हुए दिखेंगे। कुशल मेंडिस ओपन करेंगे, विकेट कीपिंग, कप्तानी वाइस कप्तानी के भी बेस्ट मटेरियल है। लिटन दास वैसे कैपेबल है कि अच्छा स्कोर कर सकते हैं, लेकिन इनका रिकॉर्ड श्रीलंका के अगेंस्ट उतना अच्छा नहीं है, मैंने आपको दिखाया था लास्ट तीन चार मैचेस के नंबर्स। अभी के लिए मैं इनको लेके जा रहा हूँ बट आफ्टर टॉस में इनको छोड़ सकता हूँ। मुशफिकर रहीम देखो विकेट कीपिंग भी करेंगे और अगर इनकी टीम फर्स्ट बल्लेबाजी करे तो शायद मैं इनको लेके चले जाऊँ। उसका रीज़न क्या है कि ये रिलायबल प्लेयर है, एक्सपीरियंस्ड है और कंसिस्टेंट स्कोरर है। थोड़ा बल्लेबाजी नीचे होने के कारण एक रिस्क बढ़ जाता है, अगर बल्लेबाजी नहीं आई तो दिक्कत हो जाएगी इनको। बट देखो लिटन दास को मैं मस्ट पिक की कैटेगरी में नहीं रखूंगा अभी। निशांका मस्ट पिक बड़ी स्कोरिंग करने के लिए जाने जाते हैं। लास्ट तीन मैच उठा के देखो इनका एक डबल सेंचुरी है और एक सेंचुरी है। मस्ट पिक रहेंगे, कभी कभार जल्दी भी आउट हो जाते हैं, लेकिन उससे आप जज मत करना क्योंकि ये बड़ी स्कोरिंग करने के लिए जाने जाते हैं, टेक्निकली साउंड बैट्समैन है, ठीक है, रिस्की शॉट्स बहुत कम खेलते हैं। सी एस अलंका फर्स्ट बल्लेबाजी में मस्ट पिक, और देखो अगर बल्लेबाजी आती है इनका फॉर्म काफ़ी अच्छा है, रन बना के देंगे, तेज़ी से भी रन बटोरते हैं और अगर ज़रूरत पड़ती है टीम को हिटिंग की तो इनको प्रमोशन एनी टाइम मिल सकता है। और टेक्निकली स्ट्रॉन्ग बल्लेबाज है। मोहम्मदुल्लाह वैसे तो काफ़ी अच्छे बल्लेबाज है, एक्सपीरियंस्ड है, लेकिन बल्लेबाजी पोजीशन नीचे होने के कारण मैं आपको इनको मस्ट पिक तो नहीं बोलूँगा कि लेके ही जाओ, लेकिन थोड़ा बहुत अगर आप ऐसी टीम बना रहे हो मिनी जीएल वगैरह में कि आप इनके टॉप ऑर्डर को कॉलेज करते हुए दिखा रहे हो चेजिंग में ही क्यों ना, तब आप इनको लेके जा सकते हो क्योंकि प्रेशर में अच्छा खेलते हैं। नजमुल हुसैन सेंटो मेरे अकॉर्डिंग ठीक ठाक पिक रहेंगे, भले ही थोड़ा इनकंसिस्टेंट रहे, थोड़ा सा ना ये ऑफ स्पिन के अगेंस्ट स्ट्रगल भी करते हैं, तो तीक्षणा के अगेंस्ट थोड़ा सा इनको बचना पड़ेगा। अदरवाइज देखो ये आप इनका लास्ट के कुछ एक नंबर्स देखो श्रीलंकन टीम के अगेंस्ट काफ़ी बेहतर है, काफ़ी बेहतर है, तो मेरी टीम में ये रहेंगे ही रहेंगे, ठीक है, फिलहाल के लिए। लेकिन हो सकता है क्योंकि इनकी इनकंसिस्टेंसी थोड़ी दिखी है और मैंने जब बोला ऑफ स्पिन के अगेंस्ट थोड़ा स्ट्रगल भी करते हैं और सामने तीक्षणा रहेंगे और उनका नंबर्स भी अच्छा है, तो अभी के लिए मैंने इनको ले लिया है। लेकिन देखो आप छोड़ना चाहो छोड़ सकते हो, लेकिन मेरे अकॉर्डिंग अच्छे पिक रहेंगे क्योंकि स्कोरिंग तो इन्होंने की हुई है श्रीलंकन टीम के अगेंस्ट। तो भी धीरे शायद ना खेले, कामिंदु मेंडिस शायद ना खेले। अब इसका फर्नांडो देखो यहाँ पर लास्ट दो ओडीआईज में एक 80 प्लस और एक 90 प्लस का एवरेज, सॉरी इनका स्कोर है लास्ट तीन मैचेस में, दो मैचेस में।
ठीक है, तीन मैचेस में से दो मैचेस में ये स्कोर है इनका। अच्छा कर सकते हैं, लेकिन हिट और मिस टाइप के खिलाड़ी हैं। रिसेंटली इनका टी ट्वेंटीज़ में उतना अच्छा फॉर्म नहीं था, तो मैंने इनको छोड़ दिया है। तंजीद हसन शायद नहीं खेलेंगे। एनामल हक ओपन करेंगे, टैलेंटेड बल्लेबाज है, इनका टैलेंट ना बांग्लादेश ने वेस्ट किया है मेरे अकॉर्डिंग, क्योंकि इनका नंबर्स इतना तगड़ा था डोमेस्टिकली, इनको बहुत लेट ये लोग स्क्वाड में शामिल किया और अभी मौका दे रहे हैं, ओपन करेंगे कि नहीं, क्योंकि पिछले कुछ मैचेस में अगर आप देखोगे तो इन्होंने ओपन किया है, लिटन दास टू डाउन आए, तो हो सकता है फिर से वही चीज़ हो, left left hand right hand combination भी बन जाता है। तो अभी के लिए मैंने इनको नहीं लिया, लेकिन हाँ ये ट्रंप पिक का काम करेंगे। हसरंगा मस्ट पिक रहेंगे, विकेट टेकिंग नेचर के गेंदबाज है, बल्लेबाजी से एनी टाइम प्रमोशन कर सकते हैं। मेहदी हसन मिराज ओडीआईज में आपको अच्छा खासा ओवर की गेंदबाजी प्लस बल्लेबाजी भी करते हुए दिखेंगे, कभी कभार तो ये ओपन भी करते हैं, अभी शायद ओपन ना करें, मिडल ऑर्डर में ही खेलें। तो मेरे अकॉर्डिंग मस्ट पिक, क्योंकि दोनों तरफ से पॉइंट्स देंगे। इसके बाद सौम्य सरकार, देखो मैं जो कह रहा था ना कि शायद अगर मैं यहाँ पे लिटन दास को ना लूँ तो आप चाहो तो यहाँ पे मोहम्मदुल्लाह को ले सकते हो, लेकिन मैं शायद सौम्य सरकार को ले जाऊँ। उसका रीज़न क्या है, क्योंकि कुछ ओवर गेंदबाजी कर सकते हैं, दो तीन ओवर प्लस इनके पास ओपनिंग स्लॉट रहेगा, तो इसलिए मैं इनको लेके जा सकता हूँ। बट मस्ट पिक इनको भी नहीं कहूँगा, क्योंकि ये उतना बड़ा स्कोरिंग करने के लिए नहीं जाने जाते हैं, कंसिस्टेंट भी नहीं रहते हैं, बट हाँ डुअल रोल रहेगा, इसलिए शायद मैं लेके चले जाऊँ। फिलहाल के अगर खेलते हैं, देखो ओवर का श्योरिटी नहीं है, लिस्ट में बहुत बेहतरीन परफॉर्मेंस था और ओडीआई जो ओडीआई वर्ल्ड कप हुआ था उसमें भी बहुत बेहतर परफॉर्मेंस था, बट पता नहीं क्यों फिर इनको टीम मौका नहीं दे रही है अभी उतना ज़्यादा, तो मैंने इसलिए छोड़ दिया है। बीच बीच में ओडीआई खेले हैं इन्होंने, लेकिन उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं किया है क्योंकि मौके ही कम मिले। लेकिन अगर मौका मिले तो जैसे लिस्ट में अभी रिसेंट परफॉर्मेंस काफ़ी बेटर है, यहाँ पर भी अच्छा कर सकते हैं। तो अगर लिमिटेड नंबर ऑफ बॉलर खेले तो मैं इनको शायद लेके चले जाऊँ। करुणा रत्ने एक डिसेंट ऑप्शन रहेंगे, कभी कभार डेथ में आ जाते हैं, लेकिन ओवर कट जाते हैं। और जो मैंने अभी आपको प्लेइंग इलेवन दिखा उसमें वेलालगे और करुणा रत्ने शायद आपस में ओवर शेयर करेंगे, लेकिन दोनों ही ऑलराउंडर हैं, अच्छे हिट्स भी लगा लेते हैं, तो डिसेंट ऑप्शन तो रहेंगे। वैसे भी लियाने के शायद ना खेले, लेकिन खेलेंगे तो ध्यान रहे इन्होंने जो तीन इनिंग खेली उसमें दो पचास किए हैं, बड़ा स्कोरिंग करने के लिए जाने जाते हैं, बट अभी खेलेंगे कि नहीं वो एक डाउट है, इसलिए नहीं लिया। अराची नहीं खेलेंगे मोस्ट प्रोबेबली। बॉलिंग से देखो शरीफुल इस्लाम चाहे कोई भी इनिंग हो must pick, wicket taking nature के गेंदबाज है। मधुन शंका का फॉर्म अच्छा ना होने के कारण मैंने इनको छोड़ दिया है। आ, मैंने पी मधुसन को लिया। देखो पी मधुसन का फॉर्म काफ़ी अच्छा है, गुच्छे में विकेट निकालने के लिए जाने जाते हैं। आप अगर श्रीलंकन टीम पहले गेंदबाजी करे तो डी मधुन शंका को लेके जा सकते हो, चूंकि ये डेथ में आएंगे। अगर इनकी टीम सेकंड इनिंग में गेंदबाजी करे तो मैं तीक्षणा को शायद लेके जाऊँ। देखो तीक्षणा का भले रिसेंट फॉर्म उतना अच्छा नहीं है, बट ये पिच को देखते हुए लॉन्गर फॉर्मेट का गेम है और श्रीलंकन टीम के अगेंस्ट रिकॉर्ड देखते हुए तीन मैच में सात विकेट है, मेरे according specially in second inning must pick रहेंगे। तास्किन अहमद देखो लेके जा सकते हो, इन्होंने विकेट्स निकाले हैं श्रीलंकन टीम के अगेंस्ट और रिसेंटली इनका फॉर्म भी काफ़ी अच्छा है, बट वही चीज़ें हम सबको नहीं ले सकते। अब देखो जो मैंने आपको लिटन दास का बताया था कि लिटन दास को नहीं लेना चाहते हो और ना सौम्य सरकार को लेना चाहते हो, वेलाल के करुणा रत्ने को भी नहीं लेना चाहते हो, तो आपके पास एक बॉलिंग में ऑप्शन खुल जाएगा तास्किन अहमद का। तो आप यहाँ पर मधुन शंकर या तीक्षणा को जिसको भी लेके जा रहे हो, सब फर्स्ट और सेकंड बॉलिंग के बेस पे, तो आप तास्किन अहमद को किसी भी इनिंग में लेके जा सकते हो। लहिरू कुमार शायद ना खेले। मुस्ताफिजुर इस पिच को देखते हुए मैंने अभी के लिए इनको अपनी टीम में रख लिया। अगर इनकी टीम फर्स्ट इनिंग में गेंदबाजी करेगी तो ये डेथ में आएंगे, विकेट निकालने के चांसेस बढ़ जाते हैं। रिसेंट फॉर्म उतना अच्छा नहीं है इनका, बट फिर भी मैं इनको लेके जा रहा हूँ, इनके टैलेंट पे भरोसा कर रहा हूँ, ठीक है। लेकिन अगर इनकी टीम फर्स्ट इनिंग में गेंदबाजी ना करे तो आप इनको छोड़ सकते हो। तैजुल इस्लाम ये आपके लिए ट्रम्प पिक का काम करेंगे। अठारह इनिंग में I think इनके पास इकतीस विकेट है, लेकिन इनका ना जो है रिसेंटली टीम से अंदर बाहर अंदर बाहर होते रहे तो एक रिस्क बढ़ जाता है कि क्या इनको फिर प्रॉपर मौका मिलेगा, इसलिए मैं ग्रैंड लीग में ही कह रहा हूँ। बाकी नीचे शायद ये प्लेयर्स ना खेलें। टीम कुछ इस प्रकार से हो रही है, जहाँ पे कप्तानी मैंने हसारंगा, वाइस कप्तानी मेहदी हसन मिराज को दिया। देखो आप वाइस कप्तानी ना कुशाल मेंडिस को भी दे सकते हो, और अगर देखो मेहदी हसन मिराज के ज़्यादा चांसेस नहीं रहे बॉलिंग के ना, तो मैं कुशाल मेंडिस को ही अपना वीसी बना दूंगा। बाकी देखो ये जो मैंने आपको टीम दिखाया है ये फाइनल टीम नहीं है, जैसे मैंने आपको बताया लिटन दास का रिकॉर्ड अच्छा नहीं है तो मैं इनको ड्रॉप कर सकता हूँ, ठीक है। उसके अलावा नीचे आपको पता है मुस्ताफिजुर रहमान को हम ड्रॉप कर सकते हो, तो अकॉर्डिंगली हम चेंजेस करेंगे जैसे मैंने आपको वीडियो में समझाया है। बाकी आप ग्रैंड लीग खेल रहे हो ना तो मैं आपको कुछ एक trump picks after toss Telegram पे बता दूंगा, उनको रोटेट करके ना आप अपनी ग्रैंड लीग की टीम से बना सकते हो। बाकी पी निशंका, लिटन दास और सेंटो को ग्रैंड लीग में जरूर कैप्टन वाइस कैप्टन कर देना। बाकी इन पे कैप्टन वाइस कैप्टनसी रोटेट करके आप अपनी ग्रैंड लीग की भी टीम बना सकते हो। ये स्मॉल लीग की टीम है, इसे ग्रैंड लीग में मत लगाना, इससे ना आपको जस्ट आप हेल्प ले सकते हो अपनी टीम के लिए। और होप करता हूँ मैंने आपको इस वीडियो से काफ़ी कुछ सिखाया होगा। फाइनल अपडेट के लिए बस हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाना, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में मिल जाएगा। होप करता हूँ मैंने आपको इस वीडियो से काफ़ी कुछ सीखा होगा। यदि आपने सीखा है तो एक लाइक जरूर करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।